आज मैं आपके लिए लेकियाई हूं दहीं की सब्सक्राइब बनाने के लिए और आपको समय नारेयो को क्या बनाएं बहुत इजी रेसिपी है घर में सारे इंगेट्स अवेलेबल होते हैं और यह जट से बन जाती है इंस्टेंट रेसिपी है तो चलिए ज़्यादा टाइम बनाने के लिए में चाहिए लाल मिर्च पाउडर और हम लें लेंगे मस्टर्ट सीड्स यानि राई शूगर कड़ी पत्ता हारी मिर्च साबुत लाल मिर्च जीरा पाउडर हल्दी ऑल्ड नमक और थोड़ी सी हेंग और हमें चाहिए यह दैं ही लिया हूँ है इसको अच्छे से बीट किया हूँ है फेंटा हूँ दही है लांप्स निया बिल्कुल धनिया लीव्स प्यास चॉप किया हूँ टमाटर भी बारीक चॉप किया हूँ तो सबसे पहले हम ऑईल लेंगे पैन में डालेंगे तो इसको गरम होने देंगे थोड़ा साम उसके बा यह सारे मसाले तो गर पर पड़े होते हैं हमारे पास अब हम डालेंगे साबोद लाल मिर्च बहुत डिफ्रेंट सी रस्पी बहुत टेस्टी भी बनती है और इसमें डालेंगे कड़ी पत्ता तो इसको भी हम सौटे होने देंगे तो अब हम एड़ करेंगे हरी मिर्च यह आप अपने साब से कम जाड़ा डाल सकते हैं तो कि लाल मिर्च भी डालेंगे हम भी तो अब हम इसमें आड़ करेंगे प्यास बारीक चॉप किया हुआ इसको हम सौटे होने देंगे को मिक्स कर लेंगे लें तो जूटा से गुल्ण ब्राउन हो जाएगा तो फिर हम बागी हिसमें आड़ करेंगे तो मारा golden brown हो गया है तो इसमें नमक डालेंगे यह स्वाद अनुसाद डालने और थोड़ी सी हेंग डालेंगे एक चुथाई इसे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है वैसे भी अच्छी होती है डाजेशन के लिए जीरा पाउडर मिक्स करेंगे अच्छा से अब आड़ करेंगे हल्दी लाल मिट्च यह आप कम जद अपने इसाब से डाल सकते हैं इसको मिक्स कर लेंगे एक बार अब हम इसमे ऐड करेंगे देमाटर जोमने चॉप कि हैं से दिकर कितनी जल्दी बनने वाली है है थोड़े से चीन्हाँगर हम इसको थोड़े से पकने नियों और इसको ठंडा करके ही हमने जो नहीं है ढही हमारा पिंटा हुआ उसमें आड करेंगे। तो इसको दो मिन पकने देते हैं तो यह मारा रेडियम को ठंडा करके हम फिर उसमें आड़ करेंगे तो यह दिखे मेरा ठंडा हो गया मिक्सर तो अब हम इसको दही में आड़ करेंगे यह सारा डाल देंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे तांकि वो जो हमारे मसाले हैं वो दही में का फ्लेवर आ जाए दिखें जट से बन गई रेसिपी आप जब भी कभी कोई सब्जी ना होता आप फटाक से यह बना सकते हैं और है भी बहुत इज़ी है सारा कुछ घर पर पड़ा होता है हमारे पास इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसको बाद में थोड़ा सा धनिया डाल के इसको गार्निश कर देंगे अपिकता हैं नहीं बैंसे करें दूसकूर हो घंच हाँ और हमें परनिये के दढ़के रूटीकों सब्लून जाए तो अगर आपको यह मेरी दही की सबजी की रेसिपी अच्छी लगी है तो प्लीज इसको लाइक करें शेयर करें चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही मैं बेल लाइकन का बटन हो ज़रूर प्रेस कर दें तांकि जब भी मैं कोई ने रेस्पी अपलोड करूँ तो आपको तो उसको नोडिक पिशल मिल जाए इसके जो इंग्रिजेंट्स है मैंने डिस्रिप्शिन बोक्स में डाल दीगे तो चलिए मिलते हैं अगली बार ने रेसिपी के साथ तिल रेन थैंकि तो मच फॉर वाचिंग मचानों फूद पैरड़ाइस स्थे स्टेव स्टेव